आप सभी को बेटा प्यार प्यारा नम्मिश्कार। दोस्तों, पुराड़ों में देवों के देव महा देव की पुजा रात्ना करने के लिए कुछ विशेष तुच्रीव को बेहत खास मानना गया है। इजी में से एक है महाशिवराथी, हिंदु धर्में महाशिवराथी को बहुत पहत्पूर पर मना जाता है। पंचांग के अनसार महाशिवराथी का ये पावन पर फाल गुर्मा हमें क्रस्पच की चतुर दसितित को मनाया जाता है। भगवान चीम के इस व्रत से अखंड स्वभाकी की ताप्ती होती हैं, इस दिन रुद्रा विशेक करने से बैटी की सभी इच्छाएं पूरी होती हैं, अखंड स्वभाकी ताप्ती होती हैं, लेकिन रुद्रा विशेक करते समय इन बातों का विशेक ध्यान रखना चाहिए, तिनकी रुड्रा विशेख करते समय हमसे क्या गल्तियां नहीं होने पाएं। सास्थ्रों के अन्सास कहा जाता है कि स्विवलिंग का रुड्रा विशेख या जला विशेख करते समय आपको पूर्व दिसा की ओर नहीं खड़ा होना चाहिए। साथ ही पस्चिम दिशा की और भी खड़े होकर सिवजी को जल अर्पित ना करें क्योंकि दिशा में भगवान की पीट होती है इसलिए इस दिशा में खड़े होकर जलाविसे करने से सुब फलों की प्राप्ती नहीं होती है दिशा का बहुत ध्यान रखना चाहिए सिवलिंग पर जल कराते समय आपको दच्छड दिशा की ओर ही खड़े होना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपका मुख उत्तर दिशा की ओर होगा और उत्तर दिशा देवी देताओं की दिशा मानी जाथी है तो दिसा का ख्याल रखें, दिसा के साथ साथ सिवलिंग पर जल अर्पित करने के बाद परिक्रमा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि सिवलिंग पर जो जल अर्पित किया जाता है, वह पवित्र हो जाता है, ऐसे में उस जल को लांगना असुभ होता है, इसलिए यदि परिक्रमा करें भी तो जहां से जल बह रहा हो वहीं से वापस घूम या पानी की धार का विशेश ध्यान रखें सीवलिंग पर कभी भी तेजी से जला विशेख ना करें धीरे धीरे जल चाढ़ाते हुए सीव मंत्रों का जाप कतना चाहिए सास्त्रों के अंसार सीवलिंग पर जल चढ़ाते समय कभी भी तुलसी की पतियों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि भगवान सीव को तुलसी चढ़ाना वर्जित है सीवलिंग पर जल चढ़ाते समय पात्र का विशेश ध्यान रखना चाहिए, सीवलिंग पर जल चढ़ाने के लिए पीतल, चांदी और कासे के लोटे का इस्तेमाल सुब होता है, लेकिन ध्यान रहे की सीवलिंग पर जल चढ़ाने के लिए कभी भी तामवे स्टील आजिके ल विशे द्यान रखेंगे ये गलतियां नहीं होंगी तो निश्चिन थी आपको सुप फनों की प्राप्ती होगी भुले नात आपकी सारी मनों काम करें के तो दोस्तों इस पोर्ट से अब आज से विदा चाहते हैं फिर मलाकात होगी तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार नमस्काट